हेलो एवर्यवन तो आज की हमारी रेशिपी है हमस इसको आप इटा ब्रेग ये वाला कर आप साथ भी रहा कर सकते हैं लेकिन मैं आज इसको चैचोज के साथ भी सब्सक्राइब हाली हूँ तो आए इंच तक बना के तयार करती हैं यह की पीजिटी है आप इसको इस तरह से ब हम इसके लिए हम चने करते हैं वाइट और हम अच्छा से धोगे वाष करके रात को सोग करके रख़ देंगे और फिर इसको हम सुबे बॉल कर लेंगे इस दरह से मैंने चने बॉल कर लिए है बहुत ही बढ़िया चनेबॉल हुए है हमारे आम बाते के ताहिए हми तो यह देखिए चनेबॉल हो चुके हैं और ब्लैक सॉल्ट लेंगे गार्लिक की आप कलिया भी ले सकते हैं तो अब हम एक ग्रैंडिंग जार लेंगे उसमें हम चने एड़ करेंगे और बाकी की सभी चीज़े भी हम इसमें एड़ कर देंगे बुना हुआ जीरा, गार्लिक, ओलिव ओल, लेमन जूस और साथ ही ब्लैक सॉल्ट ये सब चीज़े जो अभी हमने मैंशन करी हैं इसमें एड़ कर देंगे और साथ ही साथ हम इसमें सॉल्ट भी आड़ करेंगे एकॉर्डिंग टू टेस्ट और अब हम एक तवे पे वाइड तिल ड्रायर रोस्ट कर लेंके आप चाहो तो इस तिल को आप रोस्ट करने के बाद अलग से भी पीश सकते हो नहीं तो चने के साथ ही इसको हम पीश के तयार करेंगे फास्ट बन के तयार होंगे तो मैं इसमें ही इसको एड़ कर देती हूँ और हम इसको ग्राइंड कर लेंगे तो इस तरह से हमने इसको ग्राइंड कर लेना है यह देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा चने जो हमने बॉयल की तो उसका पाने डालेंगे और इसको फिर से ग्रैंड कर लेते हैं आप चाहो तो इसमें ओलिव ओल भी और अड़ कर सकते हो इसमें ओलिव ओल थोड़ा सा जादा ही यूज होता है तो ये देखिए बिल्कुल हमस बन के तयार है तो आपने देखा कितने जल्दी बन के ये रसी भी तयार होती है बच्चों को और बड़ों को सबको पसंद आती है तो आप इसको इस तरह से बना के इंज्वाए कर सकते हैं अब हम इसको सरविंग बॉल में निकाल लेते हैं हमस बन के बिल्कुल तयार है तो आप हम इसको थोड़ा सा ट्रेकोरेट भी कर लेते हैं आप चाहो तो इसको थोड़ lighting भी कर सकते ह। नहीं तो आप इसको जैसे चाहो इंजोई कर सकते हो तो मैं इसको थोड़ा सा ड्रक्रेट कर लेती हूं और ऐ्लीवाइब की हल्प से हम इसको थोड़ा سा तरह से कोई भी शेप आप अपने टेस्ट के अकॉर्डेनेस को दे सकते हो ये देखा देखने में भी थोड़ा अच्छा लगता है इस तरह से तो हम इसको इस तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं या आपको और भी जैसे अच्छा लगे इस तरह से हमने इसको का दिया और इसमें थोड़ा सा मॉली वॉयल भी एड़ कर देंगे इस रेसिपी में आॉली वॉयल थोड़ा सा ज्यादा लगता है जैसे कि मैंने पहले भी का था अब हम इसमें थोड़ा से चिक पीस भी रख देते हैं जाने के वैट चने तो यह रेसिपी हमारी बन के बिल्कुल तैयार है अब मैं इसको थोड़ा सा डेकॉरेट कर लेती हूँ अगर आपके घर में गैस्ट आए हैं तो दिखने में थोड़ा सा और भी अच्छा लगता है इस तरह से मैं इसको थोड़ा सा डेकॉरेट कर देती हूँ तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और इस तरह से आप इसको एंजॉई कर सकते हैं तो मैं ये सर्फ करने के लिए बिलकुल तयार है हमस with natures आप चाहो तो इसको पीटा ब्रेड या फलाफल के साथ भी एंजॉई कर सकते हो तो जैसे भी आप कमान हो आप इसको बना के जुरू ट्राइ कीजिए थैंक यू थैंक्स फर वाचिंग लाइक एंड शेयर करना ना भूलें थैंक यू